नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। आपके साथ मैं पूनम। कांग्रेस के पूर्व सांसद लक्ष्मण सिंह राहुल गांधी को नेता नहीं मानते। शनिवार को गुना में आयोजित एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि राहुल गांधी को आप भी बड़ा नेता मत मानिए, मैं तो नहीं मानता। बता दें कि पूर्व सांसद लक्ष्मण सिंह शनिवार को गुना पहुंचे थे। उन्हें प्रभारी कलेक्टर से मिलना था, अपॉइंटमेंट भी लिया था, लेकिन तय समय पर जब लक्ष्मण सिंह पहुंचे तो प्रभारी कलेक्टर नहीं मिले। लक्ष्मण सिंह गुना बस हादसे में मारे गए लोगों की सहायता के लिए मदद राशि का चेक सौंपने के लिए आए थे। इसके बाद वो कांग्रेस जनसंपर्क कार्यालय पहुंचे। यहाँ उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि परिवहन विभाग निरंकुश है, विभाग में भयानक भ्रष्टाचार है। कांग्रेस शासन में भी इस विभाग में भ्रष्टाचार होता आया है। उन्होंने शहर के व्यवसायी, समाजसेवी और सक्षम नागरिकों से अपील की है कि वो बस हादसे में मृत लोगों की सहायता के लिए आगे आएं, क्योंकि राज्य सरकार द्वारा मृतकों को दी जा रही सहायता राशि बहुत कम है। जो राशि राज्य सरकार उन्हें देगी उसे कर्जदार बलपूर्वक छीन लेंगे, इसलिए सभी का दायित्व बनता है कि मृतकों के परिजनों की मदद की जाए। लक्ष्मण सिंह ने बस हादसे के बाद प्रशासन द्वारा की गई कार्रवाई के तरीकों पर भी सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने चिंता जाहिर करते हुए कहा कि इतने बड़े हादसे के बाद राष्ट्रपति और पीएम को ट्वीट करना पड़ा, तब जाकर बसों पर कार्रवाई की जा रही है। इसी दौरान एक सवाल पर लक्ष्मण सिंह ने कहा कि राहुल गांधी एक सांसद हैं, वो अध्यक्ष नहीं हैं और कांग्रेस के एक कार्यकर्ता हैं। इसके अलावा राहुल गांधी कुछ नहीं हैं। तो राहुल गांधी को इतना हाईलाइट आप लोग भी मत करिए, न हम करें। वो एक सांसद है, केवल एक सांसद हैं और हमारे जो सांसद हैं उनकी बराबरी है। कोई जन्म से नहीं हो जाता, अपने कर्म से होता है। तो राहुल गांधी को इतना ज़्यादा बड़ा नेता मत मानिए, मैं तो नहीं मानता, साधारण सांसद है। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।